पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को मिली हार के बाद एक और झटका लगा है। सोमवार को पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी के बेटे अभिजीत मुखर्जी सी एम ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस में शामिल हो गए। राजस्थान में vaccine की कमी को लेकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने ट्विटर पर शिकायत की है। सी एम गहलोत ने कहा कि राजस्थान को आवश्यकता के मुताबिक vaccine केंद्र सरकार से नहीं मिल पा रही। राष्ट्रीय जनता दल के पच्चीसवें स्थापना दिवस पर पार्टी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने वर्चुअल माध्यम से पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। इस दौरान लालू ने ऐलान किया कि वो जल्द ही बिहार आएंगे और राज्य के हर जिलों का दौरा करेंगे। बहुजन समाज पार्टी अध्यक्ष मायावती ने बीजेपी पर आरोप लगाया कि वो देश के कुछ राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव में अपनी कमजोरियों पर पर्दा डालने के लिए धर्मांतरण के मुद्दे को राजनीतिक रंग देना चाहती है। महंगे पेट्रोल और डीजल पर वैट घटाने की मांग को लेकर दिल्ली कांग्रेस ने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के घर के बाहर प्रदर्शन किया। आपको बता दें, इसमें दिल्ली कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अनिल चौधरी के साथ बड़ी संख्या में पार्टी कार्यकर्ता मौजूद थे। महाराष्ट्र विधानसभा से बीजेपी के बारह विधायकों को एक साल के लिए निलंबित कर दिया गया है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक ये निलंबन पीठासीन अधिकारी भास्कर जाधव से बदसलूकी करने पर हुई है, जिसमें बारह विधायकों में अभिमन्यु पवार, अतुल भातखलकर, नारायण कूचे, आशीष शेलार समेत कीर्ति कुमार बागड़िया के नाम शामिल हैं। कोरोना स्थिति की समीक्षा के बाद बिहार सरकार ने पाबंदियों में ढील देने का फैसला किया है। सी एम नीतीश कुमार ने ट्वीट पर राज्य के सभी सरकारी गैर सरकारी कार्यालय को सामान्य रूप से खोलने का निर्देश दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने I T act की धारा छियासठ ए रद्द होने के बाद भी मामले दर्ज होने को लेकर नाराजगी जताई है। बता दें, दो हज़ार पंद्रह में कोर्ट ने इस धारा को निरस्त कर दिया था। इसके बाद भी अब तक देश में लगभग एक हजार मामले इस धारा के तहत दर्ज हुए हैं। कोरोना के खिलाफ जंग में सबसे मजबूत हथियार vaccine को माना गया है। देश में वैक्सीनेशन अभियान में तेजी लाने के लिए सरकार खूब कोशिशें कर रही है। इसी कड़ी में अमेरिकी कंपनी Moderna की तरफ से तैयार vaccine इस हफ्ते भारत पहुंच सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को कथित टूल किट की जांच कराने की मांग वाली याचिका पर विचार करने से इनकार कर दिया है। शीर्ष अदालत ने कहा है कि अगर किसी को टूल किट पसंद नहीं तो उसे नजरअंदाज कर देना चाहिए। Video desk, Amar Ujala dot com.
Download करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।